So hey guys, welcome back to my another video. मैं पल्लवी पल्लवी के वॉइस में आप लोग का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, वीडियो पसंद आएगी तब शेयर कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैं बात करने वाली हूँ nikku kamini के बारे में। जैसे कि आए दिन उन लोग पे सभी यूट्यूबर्स, छोटे जो क्रिएटर हैं, रिएक्शन चैनल वाले बात करते ही हैं। तो मैंने kamini जी का ब्लॉग देखा, उस पर एक कमेंट था, क्या आप nikku को वीडियो में ले लेती तो कुछ हो जाता क्या, उसकी ही बेटी का बर्थडे था। जैसे कि मैंने kamini का फिर जाके पूरा ब्लॉग देखा तो उसमें था कि जब केक कटिंग था वो केक kamini जी ही मतलब nikku की बेटी के लिए लाई थी और वही केक कटिंग रात को हुआ था। तो उसमें kamini जी जब केक कटिंग का था तो उस टाइम kamini जी ने वो वीडियोस में छोटा कर दिया था, nikku और जाए सुमित नहीं आए, बस सासू माँ आई थी। तो उस पर बहुत लोग का ये था कि अगर nikku आ जाती तो कोई प्रॉब्लम हो जाता क्या, ये चीज़ तो मैं बोलती हूँ। उस पर बहुत लोग का बोलना था कि kamini जी तो पहले ही बोल चुकी है कि मैं किसी को भी अपने ब्लॉग में नहीं लूँगी, बस अपनी सासू माँ को थोड़ा बहुत दिखाऊंगी। तो आ, किसी को लेने की बात हुई तो इसके पहले भी जब उनके घर कोई रिलेटिव आया था, एक बार कोई जा रहा था, उसमें तो nikku थी। तो इस बर्थडे सेलिब्रेशन में जब काम nikku की बेटी का बर्थडे था तो nikku के ले, nikku को लेने में क्या प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, तो ले लेना चाहिए। तो यहाँ पे एक बात मैं और बोलना चाहूँगी, वहीं पे nikku ने बहुत अच्छे से, अभी kamini जी के बारे में आगे बात करने वाली हूँ, उसके पहले मैं भी मैं थोड़ा nikku के बारे में बात कर लेती हूँ। तो वहीं पे nikku ने अपनी बेटी का बर्थडे सेलिब्रेशन, मतलब मैं तो बोलती हूँ ना सब लोग को ऐसे ही करना चाहिए, इससे बड़ा पुण्य नहीं हुआ। nikku गई थी जहाँ पे आ, किसी की माँ होती है, किसी की बहू होती, बेटी, मतलब हर तरह से प्रताड़ना किया हुआ इंसान वहाँ पे रहता है। तो बहुत अच्छा लगा nikku ने जो किया अपनी बेटी का, चाहती तो बहुत धूम धड़ाके से ही बर्थडे सेलिब्रेशन कर सकती थी, बट एक नॉर्मल पे और बहुत ज़्यादा, मतलब एक बहुत उसको कितना आशीर्वाद मिली होगी धन्वी को, वो तो हम बता ही नहीं सकते। बहुत अच्छा, जितना भी बोला जाए तारीफ़ कमी है। बहुत लोग का बोलना था कि kamini जी जा सकती थी, क्यों नहीं गई साथ में, लेके नहीं गए, तो उस पर देखो कुछ नहीं बोल सकते। देखो उतना भी नहीं मैं बोल सकती, क्योंकि देखो जाना ना जाना एक अलग बात है कि संग जाना, वो देवरानी जेठानी में नहीं पड़ता, तो साथ में नहीं जाना पॉसिबल नहीं है कि जाए एक साथ कहीं पे भी। और केक का था तो धन्वी का अच्छे से मनाया, बहुत अच्छा लगा kamini का गिफ्ट भी दिया। और बहुत लोग का ये था कि nikku बोल रही थी कि हमने फ्रॉक निक धन्वी के लिए कुछ शॉपिंग नहीं किया, कपड़े नहीं ली। तो एक सब्सक्राइबर का बोलना था जब आप कपड़े नहीं ली तो जो लाई थी आपकी जेठानी वही पहना दी होती। तो उस पर nikku का जवाब था कि जो सासू माँ लाई थी, ऑलरेडी मेरी सासू माँ कपड़ा लाई थी, मैंने वो पहना चुका था। तो देखो छोटी छोटी बातों पे इतना सबको ध्यान नहीं देना चाहिए। और kamini जी आज अपने ब्लॉग में एक बात बोलते नजर आई कि कंट्रोवर्सी से ही व्यूज़ आता है। तो मैं बोलूँगी हंड्रेड परसेंट कंट्रोवर्सी से ही इंसान का व्यूज़ आता है। सीधा साधा इंसान अगर कोई भी ब्लॉगिंग करता है तो किसी का भी व्यूज़ उस लेवल का नहीं आता। आप इस चीज़ को आप लोग कोई भी मानो या ना मानो, मैं मानती हूँ। अभी मैं ही डाल दूँ कि मेरी हो गई पिटाई या कुछ ऐसा थंबनेल डाल दूँ, सासू माँ ने ऐसा किया मेरे साथ, तो मेरे पे भी व्यूज़ आएगा। देखो जो होता है ना चीज़ कंट्रोवर्सी से ही ज़्यादा इंसान पे व्यूज़ आता है। नॉर्मली भी व्यूज़ आता है, ज़्यादा पुराने हो गए क्रिएटर या कुछ बड़े लेवल के हो गए तो उनका व्यूज़ आता है, कुछ अलग चीज़ें देखने को मिलती है। मैं ऐसा नहीं बोलती कंट्रो कि कंट्रोवर्सी से ही व्यूज़ आ रहा है। जैसे kamini जी का ही देख लीजिए, इसके पहले उनका व्यूज़ उतना नहीं आता, लेकिन जब से ये चीज़ें चालू हुई तो उनका व्यूज़ अच्छा खासा आने लगा। और पहले भी आया था, नहीं बोलती, मतलब उसके पहले बहुत भी आता ही था, लेकिन कंट्रोवर्सी ज़्यादातर आता है। मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ, जैसे सचिन मनीषा और प्रिंस राज में जब ज़्यादा लड़ाई झगड़े हो रहे थे तो उन लोग का व्यूज़ बहुत जाता था, क्योंकि देखो पब्लिक को ना मसाला चाहिए किसी का कुछ देखने और सुनने को। अभी आप जाके प्रिंस राज के चैनल का देखेंगे तो व्यूज़ बहुत डाउन चल रहा है, क्योंकि कोई कंट्रोवर्सी नहीं हो रहा है। और वही पे अपने भाई के खिलाफ बोलते थे तो भर भर के व्यूज़ आता है। एक मैं नॉर्मल उदाहरण दे रही हूँ। और जो उन लोग का बनता है मतलब महीने का इनकम सब कंट्रोवर्सी से। इस टाइम किसी भी क्रिएटर अमित किट्टो या किसी का भी देखेंगे तो कोई व्यूज़ व्यूज़ नहीं आ रहा है, मैं खुल के बोल रही हूँ। और वहीं पे बात मैं एक और करने वाली हूँ कि kamini जी का बोलना था सब गलत लोग को सपोर्ट कर रहे हैं, कम्युनिटी पोस्ट हो रहा है, गलत गलत चीज़ों को लाइक किया जा रहा है। तो देखिए मैं आपके भी चल वीडियोस में देखी थी जिस पे रिपोर्ट वाली बात था कि आपके चैनल पे सब रिपोर्ट मार रहे हैं, तो उस चीज़ के लिए मैं बोली थी कि बहुत गलत बात है। मैं ये चीज़ तो बोली थी कि आपका मेहनत कोई बर्बाद ना करे, लेकिन मैंने आप में एक कमेंट भी पढ़ा, मेरे पास स्क्रीनशॉट है, तो उसमें सब बोल रहे थे चलो स्क्रीन रिएक्शन चैनल वालों को हम लोग इसको मार सकते हैं, रिपोर्ट भी मार सकते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि अगर हम किसी के साथ गलत करते हैं तो उसका फल हमें भगवान देगा, चाहे मैं हूँ चाहे कोई भी हो। वहीं पे मैं बात करने वाली हूँ, उनका ये कहना था kamini जी का कि सब गलत लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं, कम्युनिटी पोस्ट हो रहा है। तो देखिए कम्युनिटी पोस्ट अलका जी भी करती हैं, हो सकता है आप अलका जी को बोल रही हो कि गलत गलत लोगों को सपोर्ट, या आप nikku को बोल रही, दो में से किसी एक को बोल रही हैं। तो चलो कम से कम अलका जी के कहने पे कि प्रमोशन करना चाहिए, छोटे यूट्यूबरों का हेल्प करना चाहिए, nikku तो वो चीज़ कर रही है। और उनका ये भी कहना था kamini जी का, तो मैं तो चाहती हूँ आप भी प्रमोशन करिए, आप भी मतलब सबका थोड़ा छोटे यूट्यूबरों का हेल्प करिए, इससे अच्छी बात नहीं हो सकती है। क्योंकि देखो आपको भी पब्लिक बहुत ज़्यादा प्यार करती है, तो आप भी ये चीज़ कर सकती हैं। और देखिए जो लाइफ का बात आई, पहले अलका जी को तो मैं बोलूँगी बहुत पहले से ही लाइव आती है, उनका तो कोई बोल ही नहीं सकता, किसी का कॉपी करती हैं। उसके बाद nikku अपना लाइव आने का प्रोसीजर चालू करती है और उसके बाद कहीं ना कहीं आप लाइव आती हैं तो आप बोल आ, लाइव में आप बोली थी कि मतलब आप आज की वीडियो में बोली कि कंट्रोवर्सी से व्यूज़ नहीं आता, मेरे देखो लाइव लाइव में कितनी अच्छे खासे व्यूज़ आ गए, पब्लिक मुझे पसंद करती है। तो मैं एक बात बोलना चाहूँगी, एक छोटे यूट्यूबर है, मैं उनका बोलूँगी, वो पता है उसके लाइव में मैं देखती हूँ दो ढाई लाख व्यूज़ ऐसे आता है, लाइव में दो ढाई लाख आता है। उसके कितने सब्सक्राइबर, मुश्किल से उसके पचास साठ हज़ार सब्सक्राइबर है। तो लाइव का तो हम लोग कुछ बोल ही नहीं सकते किसके लाइव पे कितना व्यूज़ आ जाए, किसका लाइव वायरल। और आप लोग का तो चैनल ही कंट्रोवर्सी वाला, तो पब्लिक तो भाई जुड़ेगी, कुछ मसाला मुद्दा ऐसे देखने को मिलना चाहिए, सुनने को मिलना चाहिए, होता है ना, पब्लिक तो आजकल यही ढूंढती है। तो ये देखो भाई किस्मत की बात भी बोल सकते हैं। मैं तो चाहती हूँ आप भी सबका प्रमोशन करिए, छोटे यूट्यूबर यूट्यूबरों का हेल्प करिए, चाहे nikku हो, चाहे kamini या सचिन, मनीषा, किट्टू, अमित, कोई भी हो, ताकि सब छोटे यूट्यूबर भी थोड़े आगे बढ़ बढ़ जाएं। और देखो कहीं ना कहीं ना मेहनत सब उतना ही करते हैं, सो सब चाहते तो अपने घर का कुछ ऐसा दिखा के सब आगे बढ़ जाए। नहीं मान रही तो मैं बोलिए तो किसी किसी का चैनल बताती हूँ कि वो अच्छा कंटेंट देते हैं, बट उनका व्यूज़ बहुत ज़्यादा कम आता है। वहीं पे वो कोई टाइटल ऐसा डाल देना उस दिन उनका भर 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 के व्यूज़ आएगा। तो चलिए ये थी हमारी छोटी सी अपडेट। कौन कौन मेरी बात से सहमत है ज़रूर बताइएगा। और मैं एक बात बोलूँगी कि जैसे आपको कोई रिपोर्ट मारा तो आपको इतना मतलब बुरा लगता है, फील होता है, मुझे भी बुरा मुझे भी बुरा फील आता है कि किसी के साथ इतना तुच्छी हरकत नहीं करना चाहिए। तो अगर आपके कोई चैनल पे ऐसी भी पोस्ट करता है या ऐसा कमेंट करता है कि रिपोर्ट मारना चाहिए रिएक्शन वालों चैनल के लिए, आपके लिए गलत गलत बोल रहा है, सब चलो मिल के रिपोर्ट मारते हैं, चैनल को नुकसान पहुंचाते हैं, तो देखो क्या रहता है कि आप जैसा कोई भी करेगा तो भगवान एक दिन फल दे देंगे। जिस ऊपर वाले के लाठी में होता है ना, आवाज़ नहीं होती मगर दर्द बहुत ज़्यादा होता है, तो उनसे आप लोग बचिए। बाकी आप लोग की मर्जी, मैं तो बोलूँगी सब लोग मिल के रहिए, प्यार से रहिए, खुशी खुशी रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा।